नमस्कार, शराब घुटाला, पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बार सुना होगा, दो साल से बीजे पी की सारी एजेंसीज कई रेड मार चुकी है, कई लोगों को गिरफतार कर चुकी है, लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेर-फेर कहीं नहीं मिला, कहीं से एक भी पै पैसा नहीं मिला अगर व्रिष्टाचार वाकई हुआ है तो इतने करोड़ों रुपए गए कहां क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया सच्चाई यह है कि किसी तरह का कोई व्रिष्टाचार हुआ ही नहीं अगर होता तो पैसा भी मिलता ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है किसी के में खिलाफ कोई सबूत नहीं है कुछ साबित नहीं हो रहा खुले आम गुंडागर्दी चल रही है किसों को भी पकड़के जेल में डाल दो अब बीजय पी मुझ मुझे बदनाम करना चातें मेरी इमांदारी पर चोट करना चातें इन्होंने मुझे समन भेजए हैं मेरे वकीलों ने मुझे मुझे है कि यह समन गयर कानोनी एक मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजाया, मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानुनी है, लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया, इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है, इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गैर कानुनी है, क्य जाँको चलते दो साल हो गए अभी ठीक लोग साभा चुनाव के पहले मुझे क्यू बुला जा William कि B6 इनका मकसद है पूछताच के बहाने केज रिवाल को बुला लो और उसे गिरिफ्तार कर लो ताकि मैं लोग सब्सक्राइब में प्रचार ना करपूं आज ब्रश्चाचारियों को नहीं पकड़ रही बलकि खुले आम ED और CBI का इस्तिमाल करके दूसरी पार्टियों के बीजेपी में शामिल हुए उनके सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए या ठंडे बस्ते में डाल दिये गए तो जो इनकी पार्टि जॉइन कर लेता है उसके सारे मामले रफादफा कर दिये जाते हैं जो इनकी पार्टि में नहीं जाता वो जेल जाता है आज मनीज सिस आज भी गलत काम किया होता तो दूसरे भृष्टाचारी नेताओं कि तरह आज भी हम बीजेपी में शामिल हो चुकिए तो होते आज तरह देश के इमानदार नेताओं को जेल में डालके और भृष्टाचारियों को अपनी पार्टी में शामिल करवाके ऐसे तो देश आगे नहीं वड़ सकता यह क्या चल रहा है यह जो कुछ भी चल रहा है बहुत खतरनाक है यह हमारे जनतंत्र के लिए बहुत गलत है इसे रोकना होगा मै मैं हमेशा देश के लिए लड़ाऊं मेरा तन मन धन देश के लिए है मेरी एक-एक सांस देश के लिए है मेरी खून की एक-एक बूंद देश के लिए है मेरे शरीर का एक-एक कत्रा देश के लिए समर्पित है हमें मिलके देश को बचाना है मैं पूरी जीजान से इनके खि हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाएं